जहां एक तरफ कंगाल पाकिस्तान ने चीन के सामने हाथ फैलाया और मांगा है 110 अरब रुपए का नया लोन जानेंगे क्या है मामला तो वहीं उनके मिनिस्टर ने क्यों कहा कि हमने भारत के साथ दुस्मनी करके सबसे बड़ी मुर्खता कर दी है जानेंगे क्या चल रहा है यहां पर तो वहीं दूसरी तरफ डॉक्टर एस जरसंकर ने भी एक बड़ा बयान दिया है चाइना के उपर जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ आईए जानते हैं इन खबरों को विस्ता कंगाली में डूबे पाकिस्तान ने एक बार फिर खुद को बचाने के लिए चीन के दरवाजे पर खैरात मांगना शुरू कर दिया है पाकिस्तान ने चीन से अत्रिक्त 10 अरव युवान यानि की 1.4 अरव डॉलर या 117 अरव भारती रुपे का कर्ज देने का गुहार लग लियानो मिन से मुलाकात की और चीनी पक्ष से मुद्रा विनिमय समझोते के तहट सीमा को बढ़ा कर 40 अरव युवान करने का अनुगोध किया ट्रिब्योन की रिपोर्ट के अनुशार अगर चीनी सनुरोध को स्विकार कर लेता है तो कुल सुविधा लगबग 5.7 अरव डॉलर हो जाएगी पाकिस्तान पहले ही अपना कर्ज चुकाने के लिए 30 अरव युवान की चीनी वैपार सुविधा का उप्योग कर चुका है मिदेशी मुद्राबंडार का हिस्सा है जो करीब 11 अरव डॉलर है यह पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान ने इस तरह की मांग की है नगदी संकट से जूज रहे देश ने पहले भी कर्ज सीमा बढ़ाने की मांग की है लेकिन चीन ने इस तरह के अपीलों को खारिश किया है यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि पाकिस्तान ने यह नया अनुरोथ 4.3 अरव डॉलर की सुविधा को विस्तारीत करने के दो सब्ता बात किया है इस विस्तार को चीनी परदानमंतरी ली कियांग की हाल की यातरा के दोरान आपचारिक रूप दिया गया जिसमें पा ले आरे कुछ करजों काउति को लेकर संकट के कारण देश अत्रिक्त वित्य सहायता के लिए मजबूर हुआ है पाकिस्तान और चीन के बीच द्वी पक्षिये बैपार और पर्ट्यक्ष विदेशी निवेश को बढ़ावा देने के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान औ ये बड़े ही बुरी तरीके से फसता जा रहा है और फसने के पीचे कहीं न कहीं कारण इनका खुद का है खुद से बनाये गए जाल में ये बुरी तरीके से फसे हैं आपको बता दूँ यहां पर अभी उनके मिनिश्टर्स को कुछ बातें समझ में आ रही हैं और भारत के पड़ती उनका बयान भी बदल रहा है जैसे कि यहां पर इनके मिनिस्टर ने अब कहा है कि हमने एक मुर्खता कर दी है और कहने वाले कोई और नहीं बलकि इनके बैपार मंत्री हैं जम्मु कस्मीर में आर्टिकल 370 को खतम करने के बाद पाकिस्तान ने भारत संग बैपार को रोग दिया पाकिस्तान के अम्मानी कहे जाने वाले मिया मासा से लेकर कई दिगज दोगपती तक भारत से बैपार को फिर से सुरू करने की कई महिने से गुहार लगा रहे हैं इसके बाद भी सहबास सरकार अकड में फिर से सुरू करने अकड में बैठी हुई है और भारत स बैपार को फिर से सुरू करने में अभी ये बहुत सारा समय दिखा रहे हैं स्यों की बैठक में भारतिय विदेश मंत्री एजय संगर के हिस्सा लेने के बाद पाकिस्तान की अकड़ धीली पड़ती दीख रही है पाकिस्तान के वित मंत्री मुहम्मद औरंग्जेव ने अमेर इसले पांच महिने में भारत का पाकिस्तान से आयात सुन्य हो गया है वहीं भारत ने पाकिस्तान को 23 करोड़ 50 लाख डॉलर का खासकर चीनी और दवाएं निर्यात की है इस तरह से बैपार रोकर खुद पाकिस्तान को घाटा हो रहा है अमेरिका में पाकिस्तानी दुताव रहा है उन्होंने सार्क का उधारन दिया और अंग्जेव ने कहा कि हमने हाली में सम्मेलन में हिस्सा लिया और हम ब्रिक्स गटबंदन में भी सामिल होना चाहते हैं इसके पीछे हमारा उद्देश यह है कि बैपार को बढ़ाया जाए आपको बता दें इस बैठक में भारति यहां पर एक अनौप चारिक बाच्चीत भी हुई थी जिससे लगा था कि चीजें सुधर जाएंगी लेकिन चीजें यहां सुधरी नहीं बलकि और देखने को मिल रहा है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में चीजें उलचती जा रही है जहां एक तरफ यह सब कुछ चल र हो गया है अब चीजें बहुत अच्छी हो गई है पर यहां पर डॉक्टर एज संकर ने एक बयान दिया है चीन के साथ लड़ाक में देपसांग और डेम चौक परचालों से चला रही तनातनी लगवक खथम हो चुकी है लंबी बादसीत के बाद दोनों देशों ने इस मु पालना बेमानी होगी इस बात का संकर डॉक्टर एज़संकर ने अपने बयान में दिया है उन्होंने बताया कि कैसे चीन के साथ भारत का विवाद अभी भी सुलजा नहीं है भारत यह जानता है कि चीन कितना चालाक है उसकी चालाकी में भारत नहीं फसेगा यह वह भी के बीच में बात बन गई हो लेकिन दोनों देसों के बीच मुद्दे अभी भी सुलजे नहीं है चीन के साथ सफल समझोते को लेकर विदेश मंतरी डॉक्टर एज जैसंकर ने अपने बयान में कहा कि यह बहुत ही अकल्पनिय था यह चतूर कुटनी थी का ही परिनाम था जैस ही नहीं सब कुछ हल हो गया है लेकिन पीछे हटना जो पहला चरण है हम उस पर कायम हो रहे हैं आपको बता दू संकेत साफ साफ है कि भारत और चीन के बीच भले ही लेसी पर पेट्रोलिंग को लेकर विवाद सुलज गया हो लेकिन दोनों देसों के बीच जो लंबे समय से चारहे विवाद हैं वो भी बरकरार है चीन की चालाकी में भारत को फसना नहीं है रूस के कजान में चीनी राश्पती सी जिन पिंग के साथ हाली में पीए मोदी ने मुलाकात की यह तैह हुआ कि दोनों देसों के विदेश मंत्री और सुरच्छा सलाकार मिलेंगे देखें कर ने कहा कि आज हम जिस मुकाम पर पहुंचे हों जहां खड़े हैं इसका कारण हमारी और से अपनी बात पर अड़े रहना है अपनी बात के लिए द्रीर विष्वास रखना है सेना देश की से रख्षा के लिए बहुत ही अकल्पनिय इस्तिती में भी मौजूद थी सेना अपना काम किया है हाला कि भारत ने यह कदम उठाकर अच्छा ही किया है फिलहाल भारत को भी वक्त मिल गया है किसी भी चीज की तैयारी करने में कुछ न कुछ वक्त तो लगता है और यह बात तो बिल्कुल सही है कि चाइना पलट कर जरूर वार करता है और यह उसके इतिह द्हास में लिखा हुआ है वैसे दुनिया भर के एक्सपर्ट इस बात को कह भी रहे हैं कि चाइना पलट करवार करेगा और यह पलट करवार भारत को भारी भी पड़ सकता है वैसे भारत इस वार पूरा चोकन नहीं है आपको क्या लगता है इन सब मामली में आप क्या राय है कमेंट कर जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ